इस question में क्या given है बेटा e to the power 3 log x into x के power 4 plus 1 के power minus 1 into dx हमें given है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर कि हमने यह concept यह जानती है ध्यान से लिदेख सुनना log e के power e x है ठीक है e के power क्या है बेटा e x है अब हमें यहाँ पर अगर यह और यह की value सेम है मतलब जो यहाँ है और जो वही यहाँ है तो इसकी value क्या हो जाती है वन हो जाती है जो magnitude होता है वही हमारा इसका value होती है मतलब हम यह कहें कि अगर हमने बोला कि log e के power e into चंडेगर तो यहाँ पर क्या होगा बेटा यह base सेम है यहाँ पर तो इसकी value क्या हो जाएगी जो log के सामने होगा वही हमारा क्या होगा इसकी value होगा मतलब यहाँ से हमने एक concept यह सीख लिया कुछ चंडेगर नहीं आएगा मैंने समझाने के तोर पर आपको बताया ठीक है तो यहाँ पर e के power अगर यह और यह दोनों सेम है तो इसकी value क्या हो जाती है वन हो जाती है तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हम इस question को क्या लिख सकते हैं अगर आप ध्यान से देखिए बेटा तो हम यहाँ पर इसी यही application यूज करते हैं तो e to the power log x cube into x के power 4 plus 1 के power minus 1 into dx लेख दिया अब यह वाला power यहाँ पे कैसे चला गया तो हम जानते हैं कि log एक और properties हमने logarithmic का पढ़ा है कि log x के power m होगा यह वाला power यहाँ पे आ जाता है तो m log x हमारा हो जाता है मतलब जो power होता है वो कहां आ जाता है बेटा आगे की और आ जाता है यही property जब यह है त तो बेटा आप ध्यान दीजिएगा कि log x लिखे हम log x लिखे या log base e x लिखे दोनों की value क्या होती है दोनों का मतलब same चीज है ठीक है e यहाँ पे base में छुपा होता है ठीक है तो अब यहाँ पर यह बताओ कि यह और यह इसकी value क्या हो जाएगी इसकी value 1 हो जाएगी तो हमा 4 plus 1 के power minus 1 into dx होगा अब हम यह जानते हैं कि अगर किसी भी चीज का power अगर negative होगा तो हम इसको क्या लिख सकते हैं बिटा x के power 4 plus 1 upon में लिख सकते हैं क्योंकि power negative है power negative है तो कहां आ जाएगा बिटा upon में हमारा आ जाएगा अब इसके बाद हमें integration solve करना क्या होगे हमारे लिए easy हो गया कैसे बिटा अब यहां पे हम क्या करेंगे लेट x के power 4 plus 1 को हमने t माल लिया क्या माल लिया x के power 4 plus 1 को हमने t माल लिया तो अब क्या करेंगे taking differentiation both side taking differentiation both side दोनों side हम differentiation करेंगे जब भी हम दोनों side differentiation करेंगे तो power को नीचे लेंगे power में से हम 4x q into dx 1 का differentiation 0 equal to dt होगा हम यहां से यह result निकाल लेंगे बिटा 4x q dx is equal to dt हो गया हम यह बोलेंगे कि x q into dx is equal to dt upon 4 हो गया तो जहां पर बेटा x q dx होगा वहां पर अब हम क्या put करेंगे dt upon 4 तो यह यहां जहां पर x q into dx है इसके जगे पर क्या put करेंगे dt upon 4 हम put करेंगे अब ध्यान से देखो बेटा तो हमने यहां पर dt put कर दिया upon x के power 4 plus 1 है तो x के power 4 plus 1 को हमने क्या माना है t माना है तो अब हमारा dt upon t हमारा आ गया अब हम इसको integrate कर देंगे तो 1 upon x का integration क्या होता है log x होता है तो 1 upon t का integration क्या होगा बेटा log t होगा plus c अब t की जो भी value हम उसको put कर देंगे वही हमारा answer होगा t equal to क्या है बेटा x के power 4 plus 1 plus c और यही हमारा क्या होगा final answer होगा यहां पे बेटा 4 1 upon 4 dt upon four यहां पे 4 यहां पे राह गया थे, बेटा x क्यूआ च्यूआ तो dt upon four होगा यहां पर भी रहे गा 1 upon four और यहां पर भी वन आपान 4 होगा 1 upon four log x के power 4 plus 1 यह one up on four कैसे है बेटा x q dx की पे dt upon four put करेंगे तो हमने यहां पर जो x q dx था यहाँ पर dt upon 4 तो 1 upon 4 को हमने side में बाहर ले लिया था ठीक है यह वाली value हमने यहाँ पर put कर दिया तो यही हमारा final answer हो गया इससे असान solution और कहीं नहीं